दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Jobs में। तो दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है, ये वैकेंसी विप्रो की तरफ से आ रही है। विप्रो ये जो है इंडिया की मल्टीनेशनल कंपनी है और ये हमारी प्राइवेट कंपनी है। गाइस, हम लोग इसकी बात करें तो यहाँ पर आप लोगों की परमानेंट वैकेंसी निकल कर आ रही है। इस वैकेंसी के लिए हमारे जो कैंडिडेट एलिजिबल हैं वो इस वीडियो को कंटिन्यू करेंगे, इसलिए मैं आप लोगों को क्वालिफिकेशन साथ ही इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया स्टार्टिंग में बता दूंगी। जो स्टूडेंट हमारे एलिजिबल हैं वो वीडियो को कंटिन्यू करें और जो एलिजिबल नहीं है वीडियो को लाइक करके स्किप कर दें। साथ ही कमेंट बॉक्स में अपना ब्रांच अपना ब्रांच ज़रूर मेंशन करें और अपनी क्वालिफिकेशन ज़रूर मेंशन करें। तो चलिए दोस्तों, यहाँ आप लोग अगर Fresher हैं या फिर एक्सपीरियंस हैं, दोनों कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइस, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है, डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एंड यहाँ अगर आप लोगों ने बीई कर रखा है एंड बीटेक कर रखा है वो कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं। साथ ही गाइस, नॉन टेक्निकल जो क्वालिफिकेशन कर रखे हैं, नॉन टेक्निकल ग्रेजुएशन बीई बीटेक साथ ही बीए बीएससी कर रखा है, आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी के लिए हमारे इतने कैंडिडेट जो भी एलिजिबल हैं वो वीडियो को कंटिन्यू करें। इसकी Apply link आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, साथ ही डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। जो कैंडिडेट टेलीग्राम से ज्वाइन नहीं है वो कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक पिन किया गया है, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइस, जैसे कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने इसकी जो है लिंक ओपन कर रखी है। अगर आप लोग लिंक ओपन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर जाकर आप लोग लिंक ओपन कर सकते हैं। तो गाइज, यहाँ आप लोग इस लिंक पे जाएंगे तो आप लोग को कुछ इस तरीके का टैब ओपन होगा। यहाँ आप सभी को इंडिया सर्च करना है, आप लोगों को डालना है इंडिया, क्योंकि लोकेशन आप लोग इंडिया डालेंगे तो इंडिया की जॉब वैकेंसी आपको देखने के लिए मिलेगी। देन आपको सर्च कर देना है। तो गाइज, यहाँ इस तरीके का टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको काफ़ी सारी वैकेंसी देखने के लिए मिलेंगी, बट यहाँ आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग यहाँ सर्च करना है। सबसे पहली जो वैकेंसी है प्रोडक्शन की है, प्रोडक्शन एजेंट की है, जो आप लोगों की 30 नवंबर को पोस्ट आउट की गई थी। और गाइस, यहाँ हैदराबाद एंड तेलंगाना की जी आपका लोकेशन है। अप्लाई आप लोगों को यहाँ से करना होगा। प्रोडक्शन में हमारे टेक्निकल डिपार्टमेंट वाले स्टूडेंट कर सकते हैं, साथ ही गाइस जो हमारे ग्रेजुएशन कर रखे हैं टेक्निकल डिपार्टमेंट से वो अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं कुछ ऐसी वैकेंसी बता रही हूँ जो टेक्निकल के लिए है और नॉन टेक्निकल के लिए भी बता दूंगी। देखिए, यहाँ नेक्स्ट वैकेंसी है प्रोडक्शन स्पेशलिस्ट की, इसमें हमारे नॉन टेक्निकल भी अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ ये भी तीस नवंबर को पोस्ट आउट की गई है, तेलंगाना एंड हैदराबाद लोकेशन दिया गया है। नेक्स्ट आप लोग देखेंगे डिप्टी मैनेजर की, ये उनतीस नवंबर को पोस्ट आउट की गई है। इसके लिए आप लोग नॉन टेक्निकल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं।
साथ ही गाइस यहाँ आप लोग अगर और भी वैकेंसी देखना चाहते हैं तो यहाँ देखिए आप लोगों के सामने स्टेट दे रखा है, तो जो भी आप लोग स्टेट से हैं वो सर्च कर लीजिए, जिससे कि आपके आसपास ही जो भी स्टेट है उसकी वैकेंसी आपको सर्च हो जाएगी। तो गाइस मैंने यहाँ मान लीजिए दिल दिल्ली सर्च किया है, या फिर मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश या फिर अदर कोई यहाँ सर्च करूँगी तो इस तरीके का टैब ओपन होगा। यहाँ लोकेशन में मल्टीपल आ रहा है, मल्टीपल का मतलब है आप लोगों को अलग अलग लोकेशन पर वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाएगी जो भी आप लोग देख रहे हैं। अब नोएडा की बात करें तो ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश की ये वैकेंसी देखने के लिए मिल जाएगी आपको। इसी तरीके से और भी लोकेशंस की मिल जाएंगी। बाकी यहाँ पर अगर एक्सपीरियंस देखना है या फिर सिटी चूज़ करनी है तो सिटी भी आप लोग यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। एंड कंट्री, कंट्री तो आप लोगों को इंडिया ही सेलेक्ट करना है, तो कंट्री से आप लोग को नहीं करना है कुछ भी। अब बात करें गाइस आप लोगों का डिपार्टमेंट अगर सर्च करना है तो आपको ट्रेनी करना है, तो ट्रेनी पे क्लिक कीजिए, इस तरीके का टैब ओपन होगा तो आपको सिर्फ ट्रेनी वाली जॉब वैकेंसी देखने के लिए मिलेंगी। तो यहाँ पर देखिए ट्रेनर की आ रही है ये वैकेंसी, और भी जितनी भी यहाँ पर वैकेंसी देख पा रहे हैं आपको यहाँ सर्च हो जाएंगी। और भी आपके पेजेस हैं, तो इन पेजेस में आपको क्या करना है, ये जितनी भी ट्रेनी की वैकेंसी है उन ट्रेनी के लिए अप्लाई कर देना है। तो ये तो कुछ ऐसी वैकेंसी थी जो आप लोग के एक्सपीरियंस वालों के लिए भी थी इस इस वैकेंसी में, और टेक्निकल के लिए थी, नॉन टेक्निकल लिए। अब मैं कुछ स्पेशली वैकेंसी जो आ रही है आप लोगों की वो यहाँ पर दिखाऊंगी। नेक्स्ट वैकेंसी जो है ये आप लोगों की विप्रो की तरफ से पोस्ट आउट की गई है। विप्रो आप लोगों का लोकेशन है ग्रेटर नोएडा। अब ग्रेटर नोएडा में जो स्टूडेंट वर्क करना चाहते हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आप लोगों की नॉन टेक्निकल ये रहने वाली है, जॉब रहने वाली है। विप्रो हायरिंग कर रहा है फ्रेशर्स को और वॉइस प्रोसेस की जॉब के लिए। गाइस यहाँ देखेंगे जीरो टू ईयर एक्सपीरियंस वाले स्टूडेंट अप्लाई करेंगे। साथ ही गाइस यहाँ आपका सैलरी पैकेज डिस्क्लोज किया गया है, वो इसलिए क्योंकि अगर आप फ्रेशर हैं तो फ्रेशर के अकॉर्डिंग ऑलमोस्ट अठारह हज़ार तक आप लोगों का सैलरी मिलेगा। इन हैंड आपका पंद्रह हज़ार सैलरी मिल जाता है, लेकिन कभी कभी क्या होता है चौदह हज़ार भी दिया जाता है। तो इसीलिए डिपेंड करता है कि आपके पास स्किल कितना है। साथ ही आप लोग फ्रेशर हैं या एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस वालों को थोड़ा बीस हज़ार से ऊपर ही रहता है, तो आपका एक्सपीरियंस किस फील्ड में है ये मैटर करता है। अब हाईलाइट की बात करें तो यहाँ आप लोग नाइट शिफ्ट में अगर जॉब करना चाहते हैं, कंफर्टेबल है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड रोटेशन शिफ्ट आप लोगों की रहेगी। टाइमिंग आप लोगों की ऑलमोस्ट सभी जैसी सेम रहती है, कई सारी शिफ्ट इसमें चलती हैं। Graduate and under graduate candidate apply कर सकते हैं। अगर ग्रेजुएट हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अंडर ग्रेजुएट जैसे टेंथ है, ट्वेल्थ है, या फिर गए जैसे टेंथ करके कुछ स्टूडेंट हमारे डिप्लोमा कर लेते हैं, या फिर आप लोग ट्वेल्थ कर लेते हैं, आईटीआई कर लेते हैं, तो वो कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इस वैकेंसी के लिए जो भी हमारे कैंडिडेट है फ्रेशर होना होना यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है दो साल तक का तो अप्लाई कर सकते हैं, दो साल से ज़्यादा का है यहाँ एलिजिबल नहीं है।
अगर स्किल की बात करें तो आपके पास इंग्लिश है या फिर आप लोगों को कस्टमर को हैंडल करना आता है, ये एक आप, ये भी एक स्किल होती है, बहुत बड़ी स्किल होती है कि कस्टमर को आप लोग हैंडल कर पाते हैं अच्छे से। तो ये आप लोगों को आता है, अपने रिज्यूम में मेंशन करेंगे। इमीडिएटली आपको ज्वाइनिंग करनी होगी, वो भी ग्रेटर नोएडा में। ग्रेटर नोएडा एंड गाजियाबाद में दो लोकेशन रहेगा, तो ये आप लोग कर सकते हैं। इस वैकेंसी के लिए परमानेंट यहाँ पर आपको हायर किया जाएगा और जो हमारे 12th वाले कैंडिडेट हैं वो भी इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही आईटीआई वाले कैंडिडेट को यहाँ 12th करना इंपॉर्टेंट है, 12th होना चाहिए उनके पास। अगर डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं and graduate, graduate also apply कर सकते हैं, बट Graduate वालों को 12th से करना होगा, साथ में डालना होगा अपीयरिंग अगर ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो। तो गाइज ये थी आप लोगों की अपडेट और आपको अप्लाई करना है तो अप्लाई की लिंक आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। साथ ही गाइज ये जो है ये वाली लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी एंड टेलीग्राम पर भी, यहाँ से जाकर आप लोग अप्लाई करेंगे। एंड जो अभी मैंने नेक्स्ट वैकेंसी दिखाई थी टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल की, उनके लिए आप लोग वहाँ जो आप लोगों को अप्लाई सामने से दिया गया था वहाँ से अप्लाई करेंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, thank you.